अतीक और अशरफ मारे गए, लेकिन अतीक का गिरोह और उस गिरोह में शामिल अपराधी वो सब कहां अंतर्ध्यान हो गए? उसमें तमाम लोग वांटेड हैं। guddu muslim एक बहुत कुख्यात नाम है जो उमेश पाल हत्याकांड में शामिल था। अतीक की बीबी शाइस्ता, शाइस्ता को उमेश पाल की हत्या के तीसरे दिन से ढूंढा जा रहा है। अतीक तो बहुत बाद में मारा गया, वो शाइस्ता तो उमेश पाल की हत्या से तीसरे दिन से ढूंढी जा रही, लेकिन उसका ना अता मिल रहा है ना पता मिल रहा है, लापतागंज है। guddu muslim की लोकेशन मिलती है, बताया जाता है कहीं तमिलनाडु, कहीं कर्नाटक, कहीं तेलंगाना, कहीं महाराष्ट्र, कहीं छत्तीसगढ़, लेकिन guddu muslim नहीं मिल रहा। और सौ सवा सौ लोग अपराधी अतीक के गैंग में बाकायदा कारकुन थे, शामिल थे, इसकी पुष्टि पुलिस करती है। अब वो सब भी कहाँ हैं, कैसे हैं, उनका क्या इलाज किया गया, उनका क्या बंदोबस्त किया जाएगा, ये एक बड़ा सवाल है। क्या अतीक का गिरोह अभी भी चल रहा है? क्या guddu muslim अब उसकी सदारत कर रहा है, उसकी कमांड, उसका कमांडर guddu muslim हो गया अतीक के मारे जाने के बाद, या शाइस्ता उस गिरोह की लेडी कमांडर है? अतीक के कार्यालय में अभी दो दिन पहले एक रक्त से सना चाकू मिला था, चूड़ियां टूटी हुई मिली थी, महिला के वस्त्र मिले थे, उसका दुपट्टा मिला था, उसमें खून लगा था। बहुत हाय तौबा हुई, उसकी जांच जारी है। लेकिन पुलिस ने आरंभिक तौर पर कहा था कि दो ही तीन दिन पुराना ये मामला है, बहुत पुराना नहीं लग रहा खून। हवा में कई तरह की संभावनाएं, अटकलें तैर रही हैं। एक अटकल यह भी है कि क्या शाइस्ता ने खुदकुशी करने की कोशिश की, या क्या किसी ने शाइस्ता के को घायल करने की कोशिश की।
और अगर शाइस्ता नहीं तो फिर अतीक के इस खंडहर से कार्यालय में ये खून आया कहां से, किसको लाया गया, किसको मारा गया, और मारा गया तो फिर वो मरा कि जिया, बहुत सारे सवाल हैं। और अगर खून अतीक के कार्यालय में खून आ रहा है, चाकू चल रहे हैं, तो इसका मतलब है अतीक का गिरोह भी चल रहा है। ऐसा तो नहीं कि अतीक के गिरोह वाले सब लोग धार्मिक क्रियाकलापों में लग गए हों फिर भी चाकू चल रहा हो, नहीं ना, उनके क्रियाकलाप यथावत जारी हैं पहले जैसे। क्या, ये भी एक बड़ा सवाल है। और एक पंक्ति में अगर कहें तो अतीक और अशरफ पहले से जेल में थे, वो पेशी पर लाए गए, मारे गए अपराधियों के द्वारा। पुलिस ने असद और असद के साथ एक उसके शूटर को एनकाउंटर में मार गिराया। उमेश पाल हत्याकांड में अभी तक कुल जमा इतना मामला है, बात इसके आगे भी जानी चाहिए। केवल असद और एक शूटर तक से काम तो नहीं चलेगा। गाड़ी अटकी कहां पर है, भटकी कहां पर है, लटकी कहां पर है, ये समझने की कोशिश करेंगे। शाइस्ता कहां गई वो मसला, और ये guddu muslim की केवल लोग बताया जाता लोकेशन तो मिलती है हर चौबीस घंटे में कहीं ना कहीं की, लेकिन ये खुद नहीं मिलता पुलिस को अभी। और अतीक के फ्लैट पर उसके कार्यालय में ये खून के धब्बे पाए जाना, चाकू पाया जाना, और ये जो तमाम किस्म की चीजें हैं, इनको किस रूप में देखा जाए? क्योंकि अभी तक अगर प्रैक्टिकली सोचा जाए तो असद और गुलाम का एनकाउंटर का उमेश पाल हत्याकांड में इतना ही हुआ अभी तक, बाकी सब तो फरार ही हैं। प्रेम प्रकाश जी, आप तो अभी हाल तक इलाहाबाद में एडीजी थे ही, इलाहाबाद जोन में, प्रयागराज जोन में। दो सवाल हैं। एक, आपका अनुभव क्या कहता है, अब इस गैंग को कौन लीड कर रहा होगा, guddu muslim या शाइस्ता? एक। दूसरा, जो गली गली मोहल्ले मोहल्ले जो इसके कारिंदे थे अतीक के, उनकी एक लिस्टिंग भी हुई है, 120-22 लोगों के नाम इस स्थानीय पुलिस ने जारी किए हैं कि भाई ये लोग अतीक के गैंग से जुड़े थे। उन सब लोगों को विरुद्ध निर्णायक कार्रवाई किए बिना तो मामला गंभीर बना रहेगा ना। अच्छा, एक अतीक के दफ्तर में जो खून से सना चाकू, महिला के कपड़े, चूड़ी, ये सब मिला, अतीक मारा गया, अशरफ मारा गया, उसके बाद उसके दफ्तर में ये कार्यक्रम कैसे हो गया, कौन कर गया? प्रेम प्रकाश जी।
ये चकिया में जो इसका।
मामला तो गंभीर है, वहां कोई गए क्यों? और अगर कोई ले जाया गया तो इसका मतलब है कि एक्टिव है वो लोग। राजेश राय जी, आपसे एक दूसरे किस्म का सवाल मेरे जहन में आ रहा है, उस पर चर्चा करूं।
जी जी। जी।
पुलिस ने जान हथेली पर रख के किसी खूंखार को पकड़ा, ठीक,
जी जी।
ले जाके जेल में बंद कर दिया, ठीक, अदालत ने वारंट वारंट करके उनको जेल भेज दिया। अब जेल की स्थिति हम ये देख रहे हैं, बरेली जेल का वीडियो मारा मारा घूम रहा है, जेल ना हो गया, शॉपिंग मॉल हो गई, मूछें ऐंठते हुए दस दस लोग जा रहे हैं आ रहे हैं, ढाई ढाई घंटा जेल में घूम रहे हैं।
उससे बेहतर।
एक वीडियो तो है जेल में एक पट्टा कार घुमा रहा है। तो जेल में बंद करने से क्या लाभ फिर बताओ?
बिल्कुल बिल्कुल।
फिर तो योगी आदित्यनाथ की पॉलिसी मुझे ठीक लगती है। अगर जेल में ये इंतजाम है नहीं
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
कि आओ मक्खन मलाई खाओ हैं और बिरयानी खाओ मौज लो।
तो कमरा मुहैया कर
राय साहब, बंदर कुलाटी मारना कब बंद करता है भाई? मान लीजिए कहां बंद करेगा बताइए? जो आ, मतलब दशकों से जो सिस्टम है वो कैसे सुधर जाएगा बताओ?
बिल्कुल। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
एक जेल थोड़ी ना है, सैकड़ों जेल हैं, हजारों कर्मचारी हैं।
एक जेल नहीं ले।
जैन साहब, हमारे यहां कमेटी कमेटी खेलने की बड़ी भारी बीमारी है, नहीं? जिस विषय में सब जानते हैं कि क्या बीमारी है और क्या दवा है, क्या जेल की बीमारी क्या है ये सब जानते हैं और दवा क्या है ये भी सब जानते हैं, और हम हैं कि कमेटी कमेटी खेलते नहीं कि दस लोगों की कमेटी बना दीजिए, वो छह महीने तक आ, काजू और पेस्ट्री खा रहे हैं और रिपोर्ट दौरे कर रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, नहीं फिर वो सौ दो सौ पन्ने टाइप करवा के ले भी आए तो सरकार ने डंप कर दी। हमको कोई बता रहा था देवरिया में जब अतीक था जेल में तो फॉर्च्यूनर से नॉन वेज रोज आता था, पूरे जेल भर में बंटता था, इतना आता था। एलर जेलर भी नमस्ते करके थोड़ा बहुत ले लेते थे खाने को। जैन साहब नहीं तो जेल से अच्छा क्या, फिर तो आप कोर्ट से भी बचो, जेल में रहते रहते कांड करो, पुलिस से भी बचे, कोर्ट से भी बचे, बता दिए भैया हम तो जेल में हैं। जैन साहब नहीं, अभी अतीक के दो लड़के जेल में हैं जवान, दो नाबालिग छोड़ो, दो जवान भी तो जेल में हैं। एक उत्तर प्रदेश के बड़े माफिया सह राजनेता ने एक बार मुझको बताया कि भाई साहब मैं जमानत कटा के जेल में चला गया, फिर मैं जमानत करा के जेल से बाहर आ गया, तो मुझे लगा ये जमानत और जेल का टाइम टेबल भैया खुद ही तय करते हैं, क्या कोई दूसरा नहीं करता। उन्हें स्थिति बताई कि क्यों जमानत कटाई थी, क्या खतरा था, क्या बोले जब वो मामला सलट गया तो फिर मैं बाहर आ गया। ये जनता की आंख में इससे ज्यादा धूल क्या झोंकी जाएगी प्रेम प्रकाश जी?
मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो दस रुपया चोरी में पकड़ के ले आए आप लोग, ये मोबाइल चोरी में जिनको बंद कर दिया और लाठी मारी गई, उन वो तो बेचारे मर ही रहे हैं जेलों में। मैं बात कर रहा हूं अतीक मुख्तार इस तरह के लोगों की, इनकी जेब में जमानत है, इनकी जेब में जेल का रवाना है, रवाना है। नहीं प्रेम प्रकाश जी, अव्वल तो देखिए एक चीज मैं मानता हूं के उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्य सचिव ने एक बार मुझे अपना अनुभव बताया। आप भी चूंकि भाई जो मुख्य सचिव वो उसी पुलिस के लिए आप भी डीजीपी रहे तो सर्वोच्च अधिकारी थे। उन्होंने मुझसे कहा गया कि किसी इलाके में पूरब में कई कलेक्टर थे, तो कोई प्रोफेसर आए मिलने, उनका कोई काम था, तो उन्होंने बाबू को बुला के कहा कि भाई इनका काम करवा दो। वो दो तीन बार बाबू से कहा, बाबू टाल मटोल करता रहा। फिर उनने सख्ती की तो बाबू उनका इसमें ये कमी है, ये कमी है, इसमें तो जांच हो जाएगी, आरटीआई लग जाएगी, दिस दिस, और मामला गड़बड़ हो गया, छोड़ दिया। जब वो कलेक्टर साहब का ट्रांसफर हो गया तो बाबू ने प्रोफेसर को बुलवाया, बोले भाई आपको काम कराना था तो मेरे पास आना चाहिए था। कैंटीन में ले गया, बात हो गई, वो काम हो गया। वो वो बताएं कि हमको प्रोफेसर साहब ने फोन किया, तब तक ये दूसरी जगह चले गए थे। बोले साहब ऐसे काम हो गया। तो मसला ये नहीं कि डीजीपी क्या चाह रहे, मुख्यमंत्री क्या चाह रहे, जैन साहब सिस्टम तो बहुत नीचे तक जाता है ना, और पानी के लिए टोंटी खोलने की जरूरत नहीं, कहीं छेद कर दीजिए पानी निकल जाएगा। जैन साहब नहीं, राय साहब आपको क्या लगता है कि अतीक के का मसला केवल गोली बंदूक का नहीं, नोट का भी है, हजारों करोड़ का कारोबार है और सैकड़ों लोगों के यहां पैसा लगा है, वो एक अलग की पूरी दुनिया है देश भर में। और कुछ लोग तो कहते हैं नेपाल और बांग्लादेश कहां कहां पैसा लगा है, भगवान जाने, दुबई उबई। क्या अब उसकी लड़ाई मची हुई है गुड्डू मुस्लिम और शाइस्ता और बाकी जो चेले चिंटू हैं, क्योंकि वो अनाथ तो नहीं छोड़ी जा सकती लक्ष्मी। जांच, कायदा, कानून, आईपीसी अलग एक चीज है, लेकिन एक होता है जन विश्वास, जनता किस बात पर विश्वास करेगी, ठीक, वो चीज भी बड़ी महत्वपूर्ण है।
जी।
अभी पब्लिक परसेप्शन ये है कि जो तीन लड़के पकड़े हैं इसको अतीक और अशरफ को मारते हुए हैं, उत्तर प्रदेश क्या देश में कहीं कोई ये मानने को तैयार नहीं कि ये इनके इन्होंने अचानक से ताकत का इंजेक्शन लगाया और इनके बाजुओं में इतना जोर आया, इनने कहा भरे पुलिस के सौ दो सौ जवानों के बीच में ए के फोर्टी सेवन लिए पुलिस वाले, उसमें प्रयागराज में अतीक को मार देंगे क्या?
जी जी।
कोई स्टोरी भरोसा करने को तैयार नहीं, और बार बार वही स्टोरी आ रही कि, कि उसको पूछा गया, इंट्रोगेशन हुआ, क्या बोलते हैं, हाँ इंट्रोगेशन, तो उसने कहा जी मैं डॉन बनना चाहता था, मैं खुद, मेरा मेरा अपना गिरोह है, मैं खुद डॉन हूं। राजेश जी
नहीं नहीं, अब ये बात तो वैसे ही है कि जैसे
भाई कहानी तो ठीक हो, मतलब कहानी भी बनाओ तो सलीम जावेद टाइप की तो हो, शोले टाइप की, जंजीर टाइप की नहीं। प्रेम प्रकाश जी, आप चूंकि अभी हाल में बाहर लंबे समय तक इलाहाबाद रहे, प्रयागराज मेरे दिमाग से बार बार इलाहाबाद आ जाता है, प्रयागराज नाम है भैया। तो आ, एक थ्योरी ये भी चल रही है कि guddu muslim जो है आ, उसका बायोडेटा ऐसा है कि जहां रहा उसने वहां का बंटा ढार जरूर किया। तो एक थ्योरी चल रही है guddu muslim ने गद्दारी की क्या, एक आ, क्योंकि हर आदमी चाहता है, और हम लोग पुराने दौर में देखते थे गिरोहों में सरदार बनने की ललक सब में होती थी। जब चंबल का जमाना था तो एक दिन सोते पे उस्ताद को मार के चेला हो जाता था उस्ताद, ये तो हम लोग ने देखा ही है। एक दूसरी बात इसी में ये इंट्रोगेशन हो रहा बंद कमरे में, अलोपी बाग में तो हो नहीं रहा, चौराहे पर। ये कौन सूत्र है जो कुछ ऐसी फालतू बातें जन फैलवाता है मीडिया में कि सूत्र बता रहे हैं कि उसने कहा ऐसा, उसने कहा ऐसा। ऐसा नहीं लगता इससे मजाक ज्यादा बनता है? ये सब प्रक्रिया कर तो पुलिस वाले रहे, जो इंट्रोगेशन में जिनका इंट्रोगेशन हो रहा वो तो आके बताने वाले नहीं, ये पुलिस के ही लोग बता रहे हैं ना ज्ञान की बातें कि उसने ये बोला, सन्नी ने ये बोला, मन्नी ने ये बोला। आपको नहीं लगता इससे हास्यास्पद स्थिति पैदा होती है? एक और दूसरा guddu muslim. एक दूसरा मेरा सवाल था, guddu muslim क्या गिरोह की कमान guddu muslim, मुस्लिम के हाथ में आ गई? क्योंकि उसके पुराने जो कुछ अपराधी साथी हैं बाहुबली उत्तर प्रदेश के, उन्होंने कहा कि नहीं guddu muslim का इतिहास ऐसा ही है, फलनवे के साथ रहा तब भी उसको मरवा दिया, फलनवे के साथ रहा उसको भी मरवा दिया।
ये
हजारों हजार करोड़ का मसला है और जानकार लोग बताते हैं कि guddu muslim या बमबाज कुछ भी बोलिए, उसका ट्रेजरार भी था। अतीक के बिहाफ पर गुड्डू ही मैसेजिंग करता था या गया और अतीक से बात करा दी टेलीफोन पर। तो स्वाभाविक है सबसे ज्यादा जानकारी भी उसी को होगी किधर माल है, किसका माल है, कितना माल है। और जो प्रेम प्रकाश जी कह रहे हैं कि चांद बाबा मरा तो अतीक पैदा हुआ और अतीक मरा तो अशरफ ने कहे, जब ये बोला कि मेन बात यह है कि guddu muslim, और इसके बाद जो हुआ वो हो ही गया। अब सब लोग इस बात पर कयास लगा रहे हैं कि मेन बात क्या है guddu muslim की। आपका तजुर्बा क्या कहता है राजेश राय जी? ये जो अतीक का अपराध का गृह उद्योग था, कुटीर उद्योग था, इसको देखते हुए आपका तजुर्बा क्या कहता, क्या मसला रहा होगा, क्या कहना चाह रहा होगा अशरफ कि मेन बात यह है कि गुड्डू मुस्लिम, अतीक के दो लड़के गुड्डू मुस्लिम, जो बात जैन साहब कह रहे हैं वो भी ठीक है, राजेश जी कह रहे हैं वो भी ठीक है, और एक बात मैं इसमें और जोड़ता हूं, सभाजीत जी फिर आपके पास आता हूं, एक बात मैं और जोड़ता हूं। जैन साहब ने एक दूसरी संभावना बताई गुड्डू मुस्लिम को लेके, मैं एक तीसरी संभावना बताता हूं। कई बार ज्यादा मीडिया ग्लेयर में आ जाना, ज्यादा नाम हो जाना नुकसान का ही कारण नहीं होता है, आपके फोन में भजन भी आ जाता है। जिसको आप नहीं जानते उसको भी फोन लगा दो। अब यहां टीवी है, बहुत सारी बातें कही नहीं जा सकती। मैंने बड़े बड़े लोगों को, प्रेम प्रकाश जी जैन साहब, ऐसे फोन पर उल्टा मतलब बीपी बढ़ते देखा उनका, अचानक से फोन आ गया उनका, लेना देना नहीं कुछ भी, क्या बोले फलाने बात करेंगे, हो गया कांड उनका। और ऐसा जो अमाउंट बोल दिया उस पर नानुकुर की तो डबल, फिर नानुकुर की तो ट्रिपल। बोले पांच दे जाओ, आपने कहा ना जी मर जाएंगे, बोले दस, बोले बख्श दो, बोले पंद्रह। ठीक कह रहे हैं राजेश राय, वो कोई कारपोरेट हाउस थोड़े ना है। सभाजीत जी, मसला पैसे का है एक, और इस ढंग की प्रॉपर्टी का एक हश्र आपस में लड़ाई कब्जे की तो होती है, और एक दूसरा हश्र ये भी होता है कि जो मजबूत लोगों का पैसा आपने दबा लिया या जमीन कब्जा कर ली या प्रॉपर्टी हड़प ली, वो आपके मरने के बाद और आपका गिरोह दोबारा मजबूत हो उसके बीच में अपनी प्रॉपर्टी वापस भी छीन लेते हैं। क्या उसकी लड़ाई में अतीक का गैंग फंसा हुआ है? क्योंकि वकील को पैसा भी अगर देना है तो चाहिए ना पैसा। अतीक मनरेगा में तो काम करते नहीं थे कि उनका कोई बैंक में अकाउंट है, उसमें सेल पेंशन आएगी। आप तो ऐसा बवाल करा दोगे। कई बार ऐसा होता है जो जांच करने वाले हैं उनके नाते रिश्तेदारों का भी कुछ योगदान होता है, लगा होता है, तो इसे घालमेल करा दोगे। ये जो योगी है वो कह सकता है सबके मिट्टी में मिला दो, क्या? लेकिन मिट्टी में मिलाने के लिए एक सिस्टम होता है, उसमें कई हजार लोग, कई विभाग काम करते हैं। अब पता नहीं कौन कहां किससे जुड़ा है, कौन जाने। सभाजीत जी, ये मसला है, सच्चाई है इसमें। प्रेम प्रकाश जी, जो बात सभाजीत जी कह रहे हैं ना, आप प्रयागराज में रहे, आप मुझे बताओ सच्ची बात, अब तो रिटायर हो गए आप, अब क्या दिक्कत है? इलाहाबाद में कोई राजनीति करे, नेतागिरी किसी पार्टी का हो, चाहे निर्दलीय हो, और अतीक से संबंध ना हो, उसके ऐसा माना जा सकता है? एक कड़वी बात है लेकिन है सच, क्योंकि जनता तो मानती भी है और जानती भी है। बड़े अपराधियों का मैंने एक और चलन देखा, वो नौकरशाहों को भी ओबलाइज करते हैं प्रॉपर्टी में हिस्सेदारी देके, नहीं तो उनके लिए कोई कोठी कब्जा करके उनको चाबी भिजवा दी, बोले भैया ये आपके लिए है। नहीं, कहीं पत्ती डलवा दी, कहीं अपार्टमेंट बनवा रहे हैं, बोले भैया दो फ्लैट आपको कर दिए। वो जानते हैं साठ साल तक जहां भी रहेंगे हमारे शुभचिंतक रहेंगे, मदद करेंगे। ऐसा एक बहुत प्रैक्टिकल वो है दृश्य। इसलिए इनका आर्थिक साम्राज्य इनके कमजोर हो जाने के बाद भी बुरी तरीके से खत्म नहीं हो पाता पूरी तरीके से। जैन साहब, चूंकि उसमें इतने लोग इन्वॉल्व हैं स्टेक होल्डर, कि वो कहीं ना कहीं बचा लेते हैं चीजों को। मसला केवल इतना सीधा नहीं, और संपत्तियां कहीं नहीं जाती। आदमी मारा जा सकता है एक मिनट में, संपत्ति को मारा नहीं जा सकता। गोली मारने से थोड़ी संपत्ति जाएगी, ना बम फेंकने से जाएगी। नोएडा, ग्रेटर नोएडा, फरीदाबाद, गुड़गांव, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, और कई कंपनियां तो गुड़गांव में ऐसी हैं जो रियल एस्टेट का बड़ा कारोबार करने, छोटा नहीं, एल आई जी नहीं बना रहे प्रेम प्रकाश जी, वो लोग विला बना रहे हैं, शॉपिंग मॉल बना रहे हैं। ऐसी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिनमें अतीक की पत्नी, अतीक का साला, अतीक का साड़ू डायरेक्टर्स हैं। आप सोच रहे हो ये धूमनगंज का ही मामला है केवल कसारी मसारी का, तो ये गलतफहमी है। जो लोग ये सोच रहे हैं कि अतीक का कारोबार केवल कसारी मसारी है, तो वो लोग फिर फिर शुतुरमुर्गी बात है। ये गुड़गांव कसारी मसारी है, बेंगलुरु कसारी मसारी है, मुंबई मुंबई में कारोबार, साबरमती में बता रहे राजेश राय जी, वो तो कसारी मसारी में नहीं आता, धूमनगंज थाने में। किसी ने कहा कि अतीक का मतलब चार थाने का गुंडा। मैंने कहा भाई ये बात आप पहले क्यों नहीं बताए, महीना भर पहले बोलना चाहिए था आपको। ये मसला ये नहीं, अतीक को किसने मारा जग ने देखा, लेकिन उसी जग में से एक भी आदमी ऐसा नहीं जो ये यकीन कर ले कि इनके पास मारने का संसाधन, क्योंकि मारने में संसाधन लगते हैं, लॉजिस्टिक्स, साहस, शौर्य, जोखिम बियर करने की क्षमता कुछ भी हो इन लड़कों में, अल्ल वल्ल सल कुछ भी कुछ भी बोले जा रहे हैं वो लड़के। ये बात तो मुझे समझ में आ सकती है कि अतीक मुंबई गया पेशी में और वहां अटैक हो जाए, वहाँ कैसे अटैक हो जाएगा प्रयागराज में? उनके पीछे कौन है जब तक ये नहीं पता लगेगा मुझे, और सार्वजनिक होना चाहिए ये। और अगर जैन साहब बहुत दुख के साथ कहूँगा ये सार्वजनिक नहीं हुआ ना, क्योंकि मैं पुलिस की भी क्षमता जानता हूँ, वो कौए को मोर बना दे, मोर को कौआ कागज में, उसकी भी क्षमता बड़ी दिव्य है पुलिस को, उसको भी प्रणाम करना जरूरी है। क्या दाखिल खारिज कर दे वो ही जाने। वो मुनव्वर राना ठीक लिख गए थे कि मुर्दे बयान जारी कर देते हैं थाने में, दरोगा जी को उठने की देर है। तो खैर कवन सुकाज कठिन जगमाई है, लेकिन देश को यह पता लगना चाहिए अतीक के पीछे कौन। जब तक ये नहीं पता लगेगा ये समस्या सॉर्ट आउट नहीं होगी। अतीक के बाद, चाँद बाबा के बाद अतीक और अतीक के बाद कोई नहीं हो, इसके लिए तैयारी करनी होगी। जितने लूप होल से सब बंद करने होंगे। दो लोग हटाए गए, चार लोग हटाए गए, मेरी इसमें रुचि नहीं। मेरे हाथ में ताकत होती प्रेम प्रकाश जी, मैं बरेली में फरवरी में 22 फरवरी को या 21 फरवरी को जब भी ये वीडियो है जब का, जितने सिपाही से लेकर और मुख्य जेलर तक तैनात थे सबको सस्पेंड करता और जेल भेज देता। क्या? और जेल में 20 लाठी का अलग से इंतजाम रखता है इनको, उनको सबको, तब बात बनेगी। गाल बजाने से बात नहीं बनेगी। बरेली का वीडियो आ गया, शाहजहांपुर में चलेगा ये खेल, हम नहीं जानते क्या? शाहजहांपुर का वीडियो आ जाएगा, पीलीभीत में चलेगा ये खेल, क्या सच नहीं है क्या? अरे हम लोग भी जेल में कभी ए, ए, पत्र के रिपोर्टिंग के दौरान में जीवन में देखे ना जेल का हालचाल, और अपराधियों का रौला भी हमने देखा है, और जेलरों को घुटनों को बल चलते भी हमने देखा है। और आधे तो जो जेल के कर्मचारी होते हैं वो उनसे सिगरेट टिगरेट बर्फी अर्फी मांग के उपकृत होते रहते हैं। ये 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 कैसे कैसे बात बनेगी? शाइस्ता का फरार हो जाना भी शर्मनाक था। मेरे ख्याल से इस बात से प्रेम प्रकाश जी से लेके जैन साहब और अभिजीत राय, सभाजीत जी और राजेश राय जी सब सहमत होंगे। वो नेम्ड थी, वो उमेश पाल के मरने के बाद अगले दिन थाने आई, बोले मेरे बच्चे कौन ले गया, कहाँ है, दिस दैट ब्ला ब्ला। जब उसने देखा टीवी पे ज्यादा बवाल चल रहा है तो वो गायब हो गई। ऐसा होता है कहीं? इतना बड़ा हत्याकांड हो गया देश भर में, हाय हाय हो गई, उसके बाद वो निकल गई। और अब हम इस चिंतन इस पर कर रहे हैं कि क्या शाइस्ता गैंग की कमान संभालेगी? शाइस्ता निकली कैसे, इसकी जिम्मेदारी तो कोई ले।
guddu muslim भाग्य समझ में आता है, लेकिन शाइस्ता तो आपके थाने में आती थी, कैसे भाग गई? और इस बार ये बात भी ठीक है, ये नंदन और चंपक जैसी कहानियां बाहर नहीं प्लांट करनी चाहिए कि सन्नी ये कह रहा है, मन्नी ये कह रहा है। किसी के नाम ले दो, गोगिया ने बंदूक दी थी, चोगिया ने बंदूक दी थी, कुछ भी स्टोरी प्लांट कर दो, कहीं की प्लांट कर दो। नहीं बोले भाई तूने क्यों मारा? बोले बस हमने सपना देखा कि मुझे आ, मैं सबसे बड़ा लीडर बन गया हूं गैंग का भारत में, इसलिए मैं आ गया बंदूक लेके और सीधे कासगंज से इलाहाबाद रुके आके। कौन सी मानेगा इन कहानियों को? वजनदार बात बोलिए, प्रामाणिक बात जनता में दीजिए और पारदर्शिता रहनी चाहिए। ठीक कह रहे हैं प्रेम प्रकाश जी, ठीक है, ऐसा मत करिए कि भाई जिससे जांच प्रभावित हो जैन साहब, लेकिन कम से कम कुछ बातें तो जनता को बताइए। ये नंदन चंपक की कहानियां सुनाएंगे आप, मनोहर कहानियां बनाएंगे क्या केस को? कौन भरोसा करेगा? और मैं फिर कहूंगा, पुलिस को स्टोरी क्रिएट करने में महारत हासिल है, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता, जैन साहब भी नहीं करेंगे। जैन साहब जब डीजीपी थे तब भी अगर ये अपने दफ्तर के किसी सिपा, पुराने सिपाही से कोई बात कह देते कि भाई इसका क्या तोड़ निकाले, तो वो एक नई कहानी बता देता। वो इतने अनुभवी लोग हैं, वो आईजी डीआईजी को समस्याओं से निकाल देते हैं, ऐसी कहानी बना देते हैं। प्रेम प्रकाश जी गलत तो नहीं कह रहा? हर थाने में ऐसा सिपाही है, कलाकार जिसको बोले। ये किस किन लोगों ने दिमाग दिया कि ये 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 थ्योरी फ्लोट कर दो कि ये तीन लड़के आए थे, वो ये बस घूम वो श्री प्रकाश शुक्ला बनना चाहते थे। गजब करते हो भाई। इनसे समस्या का समाधान नहीं होगा। क्या किसी से ध्यान हटाने की कोशिश हो रही है? सारा फोकस इन्हीं पर लगा के? यह भी एक देखने की चीज है। हमारे यहां अपराध में और न्यायशास्त्र और अपराध शास्त्र दोनों में एक, एक थंब रूल है कि अंतिम तौर पर लाभ किसको इस घटना से, उसको पहले शक के दायरे में लाइए। जैन साहब नहीं, एंड बेनिफिशियरी कौन है? ये लड़के तो बेनिफिशियरी लग नहीं रहे इनका, तो या तो ये गोली से मार दिए जाते वहीं और बच गए तो जेल जाओ।
अच्छा इनकी वो भी हैसियत नहीं कि जेल में भी ये कुछ ऐसा बरेली जेल जैसा कुछ कर लें, पखाना साफ करने काम में लगा देंगे जेलर। नहीं प्रेम प्रकाश जी, क्योंकि आदमी कमजोर हो तो फिर जेल में नियम बहुत सख्ती से लागू होते हैं उस पर, इतने सख्त नियम फिर कहीं नहीं होते अगर आप कमजोर हैं और आपका रंगबाजी है या जेब भरी है। हमारे एक परिचित थे, उनके एक रिश्तेदार जेल हो आए दस दिन के लिए किसी मामले में। मालूम है उन्होंने लौट के मुझसे क्या कहा राजेश राय जी? उन्होंने, मैंने कहा भाई जेल कैसी रही? बोला भाई साहब सेवन स्टार होटल से भी महँगी है जेल। मैंने कहा क्यों? बोले पर डे खर्चा इतना है। अब बताइए राय साहब, ये गलत क्या बात है क्या? ये तो मैं बता रहा हूं प्रथम दृष्टया जिस जो भोग के आए। जैन साहब ये सच्चाई है। उन्होंने कहा देश का कोई होटल इतना महँगा नहीं है पर डे, प्रेम प्रकाश जी, जितनी जेल का रोज का खर्चा है। तो इसका मतलब बट रहा है ना सदावर्त, वहाँ से बात नहीं बनेगी। अगर पुलिस किसी को पकड़कर जेल भेजे तो जेल में जेल की तरह रहे ना आदमी। ये जो बाद में स्टोरी आई जिसके साबरमती जेल से उसने अशरफ से ने असद से बात, आ, अतीक से बात कराई, अतीक ने इससे बात की, उससे, ये सब कैसे जेल में संभव हुआ? बताया तो ये जा रहा था कि जेल में आ, अतीक जो है वो भैंस नहला रहा है, और राजेश राय जी बता रहे पंद्रह सौ करोड़ का धंधा कर लिया भाई ने। ये तरीका ठीक नहीं, दूसरे लोग नहीं पैदा हो ये देखना होगा। और जो बात जैन साहब ने कही कई बार उस पर उन्होंने जोर दिया, मैं उस बात से सहमत हूं। यह बात जो सभाजीत राय साहब ने कही मैं उससे भी सहमत हूं। योगी आदित्यनाथ का संकल्प शक के दायरे में नहीं हो सकता, उनका कोई लोभ लालच भी नहीं, लेकिन सब ऐसे हैं ये कौन कह सकता जैन साहब? और सिस्टम एक व्यक्ति नहीं होता ना भाई। जैन साहब के समय में भी चौकी में दरोगा पैसा ले ले तो जैन साहब क्या करते बताओ? इन तक तो बात ही नहीं पहुँचती, और पहुँचती भी तो सस्पेंड कर देते, बहाल हो जाता छह महीने में। या प्रेम प्रकाश जी एडीजी थे, लेकिन कसारी मसारी में जो दरोगा होगा वो तो अपना खेल कर ही रहा होगा ना, आप बने रहो एडीजी।
आप सहस्त्र बाहु नहीं हो सकते, आप हज़ार चेहरों वाले भी नहीं हो सकते कि सब जगह आप मौजूद हो जाओ। इसलिए पवित्रता की एक पूरी श्रृंखला होनी चाहिए, तब परिणाम आएगा, प्रामाणिक परिणाम तब आएगा। हमको मालूम है एक बहुत बड़ा माफिया जब मारा गया था, जिसके लिए कहा गया कि मुख्यमंत्री की सुपारी ले ली थी जैन साहब, तो मैंने उस समय के मुख्यमंत्री से पूछा तो उन्होंने कहा कि मतलब बिल्कुल जिसको होता है ना कि पुलिस के प्रमुख को बुला बता दिया कि भाई या तो ऐसा हो जाए और नहीं हुआ तो फिर मैं दूसरे के बारे में सोचूं, आप कुर्सी पर नहीं रहेंगे। अन्यथा उससे पहले जब अटेम्प्ट होता था तो यही आके बताया जाता था, सर बस जरा सा चूक गए, दो मिनट पहले निकल गया। क्या बोले भाई मैं फेडअप हो गया था सुन सुन के। मैंने कहा ना, या तो ऐसा होगा और नहीं तो मैं बदल दूँगा व्यक्ति, तब जाके हो पाया वैसा जैसा वो चाहते थे। इसलिए मैं कहता हूं सिस्टम में पवित्रता बहुत जरूरी है। नेतृत्व की पवित्रता आपको उन्हीं लोगों को आत्मबल देती है, प्रेरित करती है जो सच्चे होते हैं, अच्छे होते हैं। लेकिन जो भ्रष्ट है, जो दुष्ट है, जो अपराधियों से साठगांठ में अपना जीवन बिताया है, उसको तो सख्ती के साथ दुरुस्त करना पड़ेगा, सख्ती के साथ। वो भले व्यक्ति के तेज से प्रभावित नहीं होता, डंडे से प्रभावित होगा, दंड से प्रभावित होगा। इसीलिए राजदंड की व्यवस्था है। मेरा मानना है कि अतीक जैसा दोबारा कोई गिरोह नहीं पनपे, इसलिए अभी इसकी पूरी शल्यक्रिया जरूरी है। कैंसर के अवयव शरीर में बचे नहीं। परम प्रकाश जी, कैंसर जरा सा भी छूट जाए तो छह महीने बाद दोबारा हो जाता है, नहीं? इसलिए वो अंग काट के निकाल दिया जाए, बिल्कुल सैनिटाइज कर दिया जाए। ये देश की इच्छा है, ये प्रदेश की इच्छा है। धन्यवाद।